एक लंबे समय के बाद अगर किसी को पूर्ण बहुमत उत्तर प्रदेश में मिला था तो mayawati जी की ही सरकार थी।
सत्रह वर्ष बाद।
जी, सत्रह वर्ष बाद के, और उस समय मंच पर आप ही थे, मंच पर सबसे प्रमुख तौर पर आप थे।
हाँ।
आज BSP कहाँ दिख रही है आपको? आज क्यों अगर आ, मुकाबले में आवाजें ज्यादा जोर से SP और BJP की सिर्फ सुनाई देती हैं, तो क्या ये सिर्फ आवाजों का फर्क है या सचमुच में आपको इसमें कोई बात लग रही?
ये सब दिखावे जो देखिए, फिर से मैंने कहा, मैं किसी के ऊपर आरोप प्रत्यारोप टीवी चैनल्स पे नहीं लगाना चाहता हूँ, न लगाऊंगा, लेकिन ये कि उनको अगर खाली वो दिख रहे हैं जहाँ पर कि सरकारी प्रोग्राम है और जहाँ पर समाजवादी पार्टी के कुछ लोग इकट्ठा हो रहे हैं और बहुजन समाज पार्टी की रैलीज नहीं दिख रही हैं, बहुजन समाज पार्टी के लोग जो इकट्ठा हो रहे हैं वो नहीं दिख रहे हैं, तो ये प्रश्न बहुत बड़ा उठता है और आगे उठेगा जब नतीजे आएंगे। आपको याद होगा 2007 में इसी तरह से माहौल बनाया था और इस तरह से जब ब्राह्मण समाज ने कहा कि हम लगा उनको कि तो बहुजन समाज पार्टी के साथ जा रहा है, उन्होंने कहा अरे एक भी नहीं जाएगा। जैसे अब की बार उन्होंने कहा, भारतीय जनता पार्टी के एक प्रमुख नेता जो राज्यसभा के एमपी हैं, उन्होंने कहा ये ब्राह्मण ससुरे जाइए कहाँ, नाराज़ होएंगे होएंगे जाइए कहाँ, लेकिन वो जा करके उन्होंने दिखाया, उन्होंने गए बहुजन समाज पार्टी, क्यों गए? भाईचारा बनाने के लिए। उन्होंने हमारी जो अनुरोध था यही था कि हम लोग एक इंक्लूसिव सोसाइटी के लोग हैं, प्रोग्रेसिव हमको आगे होना चाहिए, हमको सबको ले करके चलना चाहिए। तो हमने समाज के लोगों से, खासतौर से ब्राह्मण समाज के लोगों से जा करके कहा, जो अब की बार भी, कि आप लोग आइए, इकट्ठा होइए, भाईचारा बनाइए। और तब हमको 35 सीटें बताई गई थी। आखिरी में कुछ माहौल बदला दिखा तो उन्होंने 48 सीटें आखिरी में दिखाई थी एक किसी चैनल ने कि नहीं नहीं 35 नहीं 48 सीटें जीत रहे हैं, और हम लोगों ने पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई थी। अब की बार भी जो है, अब की बार जिस तरह से सोलह प्रतिशत हम कहते हैं, चौदह प्रतिशत सरकारी आंकड़े कहते हैं ब्राह्मण समाज के लोगों को, उसमें से नब्बे प्रतिशत तो बहुजन समाज पार्टी के साथ खड़े हुए हैं। और बहुजन समाज पार्टी के साथ में पहले से ही जो तेईस प्रतिशत दलित समाज के लोग हैं, हमारे अल्पसंख्यक समाज के लोग हैं, जो बैकवर्ड समाज के लोग हैं, जो पहले से जुड़े हुए हैं, इनको जब मिला लेंगे तो अब की बार तो ऐसी, अब की बार जिस तरह से सोशल इंजीनियरिंग जो हम लोगों ने, ये जो नाम सोशल इंजीनियरिंग का है 2007 में ही इकट्ठा हुआ था, शुरुआत हुई थी जो हम लोगों ने किया था।
आपको लग रहा है सोशल इंजीनियरिंग आपकी फिर से काम आएगी? हाँ।
लेकिन अब की बार मैं कह सकता हूँ, दावे के साथ कह सकता हूँ कि वो सोशल इंजीनियरिंग जो शुरुआत उस समय हुई थी, एक्चुअल में अब की अमली जामा तो अब की बार प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगा और पूरा देश देखेगा। उस बार भी देखा था, अब की पूरा देश देखेगा और किस तरह से उसके बाद अमन चैन से प्रोग्रेस होगी उत्तर प्रदेश की, लॉ एंड ऑर्डर ठीक होगा सबकी, चाहे वो किसान हो, चाहे वो महिलाएं हो, चाहे वो पढ़े लिखे नौजवान हो जो बेरोजगारी में घूम रहे हैं, जिनको पकौड़ा बेचने के लिए कहा जा रहा है, सलाह दी जा रही पकौड़ा बेचिए, चाहे वो बीमार लोग हों जिनको कि आज दवा नहीं मिल रही, ऑक्सीजन से लाखों की संख्या में लोग मर गए और दफनाने की जगह नहीं मिली, नदियों में बहा दिए गए, उन्नाव में लाशें बहाना शुरू हुई थी जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई थी, और अंत में गंगा नदी पे देखने को मिला कि अभी कोरोना के बाद। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, किसानों को कुचल के मार देना, किसानों को दबा के मार देना, कौन है इनके साथ में? और सबने भारत समाजवादी पार्टी की जब आती है, सब जानते हैं कि एक ही एजेंडा है कि दंगा, फसाद, लूटमार, डकैती, बलात्कार, हर दो घंटे में इस समय बलात्कार हो रहे हैं, यही हाल उस समय था। आज तो एनसीआरबी की रिपोर्ट कहती है कि हर दो घंटे में।
अच्छा, कानून व्यवस्था आपके समय वाली ज़्यादा, क्योंकि देखिए mayawati जी के कार्यकाल की भी सबसे बड़ी जो हाईलाइट है वो यही कही गई कि कानून व्यवस्था सुधार दी उन्होंने। आज फिर इस कार्यकाल के लिए एक तो मौजूदा सरकार भी कहती है फ़र्क साफ है, और ये कहा जाता है कि इस समय लॉ ऑर्डर बेहतर है। आपका लॉ ऑर्डर बेहतर था या ये?
देखिए, लॉ एंड ऑर्डर आप तब कहेंगी जबकि लोग सुरक्षित हों। अगर महिलाएँ जो हैं वो सुरक्षित नहीं हैं, जिस प्रदेश में जो 50 प्रतिशत से ज़्यादा हैं, अगर हर दो घंटे में उनके साथ में एक महिला के साथ में दुराचार और बलात्कार हो रहा है, तो लॉ एंड ऑर्डर कहाँ से ठीक हुआ? अगर हाथरस ऐसी जगह पर एक दलित समाज की बेटी को रात के ढाई बजे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, जिला मजिस्ट्रेट को निर्देश होता है मुख्यमंत्री कार्यालय से कि उसकी डेड बॉडी भी बलात्कार हुआ था, उसको घर वालों को मत दो, खड़े होकर जलवाने का काम करो, ढाई बजे रात में कांस्टेबल से जलवाया जाता है, ये लॉ एंड ऑर्डर है। रेणु शर्मा नाम की लड़की, अभी एक महीना भी नहीं हुआ, वो तो पॉलिटिकल लड़की नहीं, वो तो महिला थी, पॉलिटिकल पार्टी की, वो तो पूर्व ब्लॉक प्रमुख थी, उससे नाराज़ हो गए BJP वाले और उसके ऊपर उसके भाई, उसके उसके हस्बैंड, उसके देवर, सबको अलग-अलग जेलों में बंद करके उसको भी जेल में बंद कर दिया। और जब उसकी बेल हो गई तो बेल होने के बाद भी पंद्रह दिन तक उसको जेल से बाहर आने नहीं दिया। कब आने दिया? जब उसकी डेथ हो गई, उसकी लाश बाहर आई। आज खुशी दुबे के साथ में क्या हो रहा है? खुशी दुबे डेढ़ साढ़े सोलह साल की लड़की थी, आपने ठीक है उसके हस्बैंड को मार दिया और लोगों को इनकाउंटर में मार दिया, लेकिन उसका क्या दोष था? वो तो दूसरे जिले से आई थी शादी होकर के। आप तो खुद महिला हैं, आप बताइए, एक दिन पहले शादी होती है, उसके हाथों की मेहंदी भी नहीं छूटी और उसको डेढ़ वर्षों से मुख्यमंत्री कार्यालय मॉनिटर कर रहा है कि बेल नहीं होनी चाहिए और उसकी बेल नहीं हो रही है, उसका भी इंतजार उसी तरह से हो रहा है रेणु शर्मा के हश्र का कि जब उसकी मौत हो जाए तब वो जेल से बाहर आए। तो ये लॉ एंड ऑर्डर तो नहीं है। आज अगर 500 ब्राह्मण समाज के लोगों की हत्या हो जाती है, 100 से ज़्यादा इनकाउंटर हो जाते हैं ब्राह्मणों के, तो क्या ये लॉ एंड ऑर्डर सुधारने का तरीका है या यही लॉ एंड ऑर्डर सुधरेगा? किसानों को दबा के कुचल के मार दिया गया गाड़ी के नीचे। आज बेरोजगारी में जब वो आवाज़ उठाते हैं टीचर्स, जो बेरोजगार टीचर्स थे और जो स्टूडेंट्स हैं, जो वो लोग आकर के अगर आवाज़ उठाते हैं तो उनको लाठियों से स्वागत होता, उनके सर फोड़ दिए जाते हैं, एग्ज़ाम देने जाते हैं तो उनके पर्चे लीक करा दिए जाते हैं।